नमस्कार, Bebak में मैं कौशलेंद्र आपका फिर से स्वागत करता हूं। किस्से कहानियां आपने बहुत सुनी होंगी। बचपन से किस्से कहानियां सुनना और उनसे चीजों को गढ़ना, यह मानव सीख ही जाता है। सियासत में भी किस्से कहानियों का बड़ा मायने रहता है। पुराने सियासी किस्से आप सुनेंगे ना, तो वर्तमान में जो सियासत चल रही होती है या भावी सियासी संकेत समझने में आपको बहुत मदद मिलेगी। आज मैं आपको सूबे झारखंड से जुड़ी एक सियासी कहानी सुनाता हूं। 10-11 के आसपास की बात है। सूबे झारखंड में कमल वाली सरकार थी। उस सरकार के मुखिया पूरे अकड़ के साथ सरकार चला रहे थे। हालांकि वो दौर झारखंड में खींचतान वाला दौर हुआ करता था, जब सरकारें ज्यादा दिन टिकती नहीं थी। बावजूद इसके सरकार तो सरकार होती है भाई साहब, सरकार चल रही थी। उसी दरमियान gujrat के एक नेताजी, जिनके ऊपर जांच एजेंसियों की गाज गिरी हुई थी, वो परेशान थे, हलकान थे। जांच एजेंसियों ने उन्हें पानी पानी कर रखा था। वजह सियासी भी हो सकती है और बाद में ऐसा हुआ भी, उन जांच एजेंसियों से वो बरी भी हुए। खैर, जब परेशानियों का दौर चल रहा था तो वो नेताजी झारखंड आए थे। झारखंड आए और झारखंड में सत्तारूढ़ कमल वाली सरकार के मुखिया से उन्होंने मिलने की कोशिश की। उनकी मंशा थी कि कमल वाली सरकार के मुखिया जांच एजेंसियों के एक हाकिम से कुछ पैरवी कर उनके लिए नरमी का इंतजाम कर देंगे। ऐसा होता है, ये कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन समय को कुछ और मंजूर था। 3-4 दिन वो नेताजी ranchi में बैठे रहे, लेकिन तत्कालीन कमल वाली सरकार के मुखिया ने उन नेताजी से मुलाकात नहीं की। बात आई गई, खत्म हो गई। जी नहीं, ये तो शुरुआत थी। समय का पहिया पलटा और जो नेताजी यहां पैरवी करने आए थे उनके दिन फिरे और वो कमल वाली पार्टी के कमोबेश सर्वे सर्वा ही बन गए। अब शुरू हुई दुर्गति कमल फूल वाले उस नेताजी की जो झारखंड में सरकार चला रहे थे।
समय बीता, नेताजी को बहुत उठा पटक झेलनी पड़ी, अपनी वफादारी की कई दलीलें पेश करनी पड़ी। सियासत में ये सारी चीजें चलती रहती हैं। मामला पलटा और ऐसा पलटा कि आज उसी गुजरात में कमल फूल वाले वही नेताजी पर्यवेक्षक बनाकर भेजे गए। तार आप जोड़ लीजिए, मैं नहीं जोड़ूँगा। मेरी पूरी बातों का लब्बो लुबाब यह है कि गुजरात व हिमाचल विधानसभा चुनाव परिणाम ने कई भावी सियासी संकेत दे दिए हैं और इन सियासी संकेतों का अगर आप इनकी डिकोडिंग करेंगे ना तो कोई कहता दिखेगा कि गुजरात में तो मोदी जीते किंतु हिमाचल में भाजपा हारी। कुछ लोग कहेंगे मोदी का जादू हिमाचल में नहीं चल पाया। कुछ कहेंगे कि हिमाचल में भाजपा की अंदरूनी गुटबाजी भारी पड़ी। खैर, सियासत में हार जीत लगी रहती है। गुजरात में जहाँ नरेंद्र मोदी का जादू सर चढ़कर बोला, वहीं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा अपने गृह प्रदेश हिमाचल में औंधे मुंह गिरे। दिल्ली एमसीडी चुनाव ने भी भाजपा नेतृत्व को कई सबक दिए। निश्चित रूप से भाजपा नेतृत्व चुनाव परिणाम से सबक लेगी और कई मठाधीशों की आपसी अकड़ हेकड़ी में हिमाचल गंवाकर इतना तो जरूर होगा कि भाजपा अपने भावी सियासी रणनीति में बदलाव करेगी और वो बदलाव दिख भी रहा है। अब हम सूबे झारखंड की ही बात करें। सूबे झारखंड में पहली दफा पांच साल तक सरकार चलाने वाले रघुवर दास जी की जब विदाई हुई तो उस विदाई में अहम कारक कौन बने? पूरी सरकार में उनके मंत्री रहे सरयू राय, जो कि पहले भाजपा के कर्णधारों में गिने जाते थे, संस्थापकों में गिने जाते थे, चाणक्य कहे जाते थे। भाजपा नेतृत्व जब अपने मैनिफेस्टो बनाता था तो उन मैनिफेस्टो के निर्माण में भी सरयू राय की भूमिका अहम हुआ करती थी। समय बदला, सरयू राय के साथ रघुवर के आंकड़े बिगड़ते चले गए और अंततः सरयू की धारा रघुवर के विपरीत बहने लगी। नतीजा आपने भी देखा। मुख्यमंत्री होने के बावजूद जमशेदपुर पूर्वी में सरयू की धारा ने रघुवर को बहा दिया। विधानसभा चुनाव रघुवर दास हार गए।
सीटें भी कुल मिलाकर भाजपा को कम आई, 25 पर भाजपा की गाड़ी अटक गई। नतीजतन महागठबंधन की सरकार सूबे झारखंड में बन गई। खैर, सूबे झारखंड में भाजपा के स्वयंभू छत्रपों की खींचतान केंद्रीय नेतृत्व की नजर में है और नकेल कसने की कवायद शीघ्र अमली जामे में दिखेगी। ये Before Print News का खुलासा है। भाजपा केंद्रीय नेतृत्व शीघ्र सूबे झारखंड के छत्रपों को नकेल डालेगा कि वो संगठन की बेहतरी के लिए एक छतरी के नीचे आ जाएं। हिमाचल चुनाव के परिणाम ने एक सबक दिया है और उसका असर झारखंड में भी देखने को मिलेगा। गुजरात और हिमाचल के चुनावों के परिणाम और दिल्ली एमसीडी के चुनाव परिणामों ने एक अहम सवाल का जवाब दे दिया है। सवाल यही तैर रहा है ना भारतीय राजनीतिक फिजा में कि मोदी के बाद कौन? जी हां, नरेंद्र मोदी का जादू कम नहीं हुआ। नरेंद्र मोदी का जादू गुजरात में देखने को मिला, हिमाचल में भी उसका सुप्रभाव दिखता, किंतु स्थानीय छत्रपों की अकड़ और आपसी खींचतान ने मट्टी पलीद कर दी। हिमाचल प्रदेश, गुजरात और दिल्ली एमसीडी, इन तीनों जगहों पर भाजपा का राज था। इन तीनों में से अब सिर्फ एक जगह गुजरात में वापसी हुई है। इन चुनावों के परिणाम के बाद देश में लगभग 15 राज्य ऐसे हो गए हैं जहां मोदी नहीं तो कौन का जवाब जनता ने दे दिया है। जिन राज्यों में बीजेपी की सरकार नहीं है उनमें राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, सिक्किम, मिजोरम, दिल्ली, पंजाब और अब हिमाचल भी शामिल है। इन 15 राज्यों की लोकसभा सीटों को जोड़ लें तो कुल 280 सीटें होती हैं। गौर कीजिएगा, भावी सियासत इन्हीं आंकड़ों को गौर करेगा और भाजपा नेतृत्व किसी भी सूरत में 2024 के आम लोकसभा चुनाव के पूर्व इस कमजोर कड़ी को दुरुस्त करने की कवायद करेगा। भाजपा केंद्रीय नेतृत्व स्थानीय छत्रपों की खींचतान से उबरने का हर संभव उपाय ढूंढेगा और उसका प्रभाव 2024 के चुनाव में देखने को मिलेगा। फिलहाल भाजपा नेतृत्व के लिए मंथन का समय है और इस मंथन से भाजपा नेतृत्व अपने लिए हर सूबे में एक बाजीगर की तलाश करेगा। ऐसा बाजीगर जो मोदी जादू के साथ-साथ खुद का भी जादू चला सके और कमल की सरकार बनवा सके। फिलहाल इतना ही। बने रहिए Before Print News के साथ। नमस्कार।
तो ऐसे ही देश विदेश और राज्य के तमाम खबरों की अपडेट्स के लिए जल्द सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Before Print News को और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।